यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस में से कौन सा ज्यादा टफ है? हालांकि कुछ लोगों के पेरेंट्स कहते होंगे भाई टफ क्या होता है, जो चीज आपको नहीं आती वो टफ होती है। लेकिन देखिए यूपीएससी में स्ट्रेटजी वाइज हम बात कर रहे हैं कि देखो प्रीलिम्स में अगर 40 स्टूडेंट्स अपीयर हो रहे हैं तो एक सेलेक्ट हो रहा है, मेंस में अगर 15 लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं तो एक को इंटरव्यू कॉल आ रही है, तो डेफिनेटली कंपटीशन यहां पर ज्यादा है। अब करें क्या, कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज सिलेबस की जरूरी है, प्रैक्टिस एमसीक्यूज करने होंगे, टॉपिक वाइज करने होंगे, और लास्ट मोमेंट पर पूरा सिलेबस नहीं देखना होता। हमें कुछ इंपॉर्टेंट जो थीम्स हैं, चाहे वो स्टैटिक वाली है, करंट वाली है, उस पर विशेष फोकस करना होता है। देखिए मेंस में हालांकि हम एनालाइज कर सकते हैं कि these are the important themes, आपने अच्छा कवरेज किया है तो आप अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करते हैं, बट यहां पर ऑब्जेक्टिविटी है कितना।